आज हम discuss करेंगे अपनी सीरीज का मोस्ट इंपॉर्टेंट question number 6 और ये Question नंबर 6 अब तक का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि सेक्शन ए बी सी तीनों में ही बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। सेक्शन ए में ये जितने भी general exception आपके दिए गए हैं सामान्य अपवाद, ये सभी सेक्शन ए में शॉर्ट क्वेश्चन के पर्पज से आते हैं, जिसमें 4 नंबर का आपको आंसर लिखना होगा एक पेज का। और सेक्शन बी और सी जिसमें लॉन्ग क्वेश्चन आता है, जैसे कि हम लोग जो पहले दो discuss कर चुके हैं, सहमति और योगदायी उपेक्षा, ये आपके लॉन्ग क्वेश्चन में भी आते हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में तो आते ही आते हैं, ठीक है। तो लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से हम discuss कर चुके हैं। अब जो बाकी के हम पॉइंट discuss करेंगे इनको शॉर्ट क्वेश्चन के हिसाब से discuss करेंगे, जो कि हमारे एग्जाम में हर बार आप पेपर देखिएगा टॉर्ट का, इनमें कोई ना कोई 2 से 3 पॉइंट जरूर लिखे होंगे उसमें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे हम इनको शॉर्ट में आंसर लिखेंगे कैसे और किस तरह से एग्जाम में हमारे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, एक एक करके इन सभी को हम देखेंगे। और आगे बढ़ें इससे पहले आपको एक और चीज़ बता दें कि ये जो शॉर्ट क्वेश्चन है ये आपके लॉन्ग में इस तरह से आ सकते हैं कि जैसे कि कभी-कभी होता है कि लॉन्ग क्वेश्चन पूछ लेता है 15 मार्क्स का या 20 मार्क्स का, जिसमें 2 से 3 पॉइंट लिख देंगे कि इनको एक्सप्लेन करो, वो भी केसेस के साथ, ठीक है। तो आपको केसेस उसमें लिखने होंगे और उसमें आपको उसको एक्सप्लेन भी करना होगा। तो इस तरह से ये लॉन्ग में भी इस तरह से बन सकता है। तो आपको उसमें बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, जैसे कि शॉर्ट के लिए आप तैयार करोगे 1 से 1.5 पेज का आंसर शॉर्ट के लिए तैयार करोगे, वहीं पे लॉन्ग में आ जाएगा तब भी हमको लिखना है 1 से 2 ही पेज है, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, लेकिन वहाँ पे 3 हो जाते हैं तो तीनों को अलग अलग लिखना होता है, ठीक है। इस तरह से एग्जाम में आ सकता है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं जो सामान्य अपवाद है कि है क्या। सामान्य अपवाद अगर हम साधारण भाषा में कहें तो प्रतिवादी अपने द्वारा किए गए अपकृत्यपूर्ण कार्यों के लिए उत्तरदायी होता है, लेकिन इस नियम के कुछ अपवाद हैं, ठीक है। जब प्रतिवादी अपने द्वारा किए गए अपकृत्यपूर्ण कार्यों के लिए उत्तरदायी नहीं होता है, और ये जो अपवाद होते हैं ये दो प्रकार के होते हैं, एक आपका विशेष अपवाद होता है और दूसरा आपका सामान्य अपवाद होता है। विशेष अपवाद क्या होते हैं? जो विशेष प्रकार के अपकृत्यों से संबंधित होते हैं, ठीक है। और जो सामान्य अपवाद होते हैं, सामान्य अपवाद क्या होते हैं? जो सामान्य प्रकार के अपकृत्यों से कह सकते हो संबंधित होते हैं, ठीक है। अब हम इसे के आगे देख लेते हैं। जो आज हम discuss करेंगे वो discuss करेंगे अवश्यंभावी दुर्घटना, कि भाई अवश्यंभावी दुर्घटना है क्या, अगर ये हमारे एग्जाम में आ जाएगा तो हम इसको कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो अब इसको देख लेते हैं। अवश्यंभावी दुर्घटना जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Inevitable Accident, ठीक है। ऐसी दुर्घटना जिसका पूर्वानुमान नहीं लगाया जा सकता उसे अवश्यंभावी दुर्घटना कहा जाता है। आया समझ में कि ऐसी कोई दुर्घटना जिसका कि पहले से अनुमान नहीं लगाया जा सकता कि ऐसा भी कुछ घट सकता है या ऐसा भी कुछ हो सकता है, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है? अवश्यंभावी दुर्घटना, ठीक है। और अवश्यंभावी दुर्घटना का तात्पर्य होता है अप्रत्याशित क्षति। अप्रत्याशित, अप्रत्याशित जो वर्ड है इसका मतलब क्या होता है? अनएक्सपेक्टेड, जिसको एक्सपेक्ट ना किया गया हो कि ऐसी भी कोई घटना हो सकती है, उसको क्या बोला जाता है? अप्रत्याशित दुर्घटना। और यहाँ पर जो प्रतिवादी है उसको बचाव प्राप्त हो जाता है, ठीक है। चाहे अगर ये ऐसी दुर्घटना अगर प्रतिवादी के द्वारा भी हुई होती है तो यहाँ पर प्रतिवादी को बचाव प्राप्त हो जाता है, ठीक है, यानी उसके ऊपर केस नहीं लाया जाता है या उसके ऊपर कार्रवाई नहीं की जा सकती है, ठीक है, उसका कोई दायित्व नहीं होता है प्रतिवादी का।
प्रतिवादी के द्वारा अवश्यंभावी दुर्घटना का बचाव लिया जा सकता है। अब यहाँ पर जो सर फ्रेडरिक पोलक हैं, इन्होंने अपनी पुस्तक अपकृत्यों की विधि में इन्होंने कहा कि अवश्यंभावी दुर्घटना से तात्पर्य ऐसी दुर्घटना से है जिसे किसी भी सतर्कता के द्वारा बचाया नहीं जा सकता। यानी ऐसी जो दुर्घटना होती है अवश्यंभावी दुर्घटना, इसको कितना भी सतर्कता बरतो इस दुर्घटना को बचाया जाना संभव ही नहीं है, ठीक है। अतः प्रतिवादी यदि यह साबित कर देता है कि ना तो उसका आशय था वादी को क्षति पहुंचाना और ना ही युक्त युक्त सावधानी बरत करके भी वो वादी को क्षति पहुंचा मतलब क्षति से बचा सका, ठीक है, और यह एक उचित प्रतिरक्षा मानी जाएगी प्रतिवादी के लिए। यानी अब इसको और इजी भाषा में समझ सकते हो कि अवश्यंभावी दुर्घटना क्या होती है कि जिसकी पहले से ही पहली बात तो अनुमान न लगाया जा सकता हो, यानी उसका पूर्वानुमान न किया जा सकता हो, यानी एक्सपेक्टेड ना हो वो दुर्घटना। और दूसरी चीज़ है कि प्रतिवादी चाह कर भी कितनी भी सतर्कता बरतता उस वादी को उस क्षति से बचाना उसका संभव ही नहीं था, यानी बचा भी ना सकता। तो इसको क्या बोलेंगे, अवश्यंभावी दुर्घटना। और इस दौरान अगर वादी को क्षति हो जाती है तो यहाँ पर जो प्रतिवादी है वो बचाव प्राप्त कर सकता है कि भाई ये अवश्यंभावी दुर्घटना थी, इसका आशय नहीं था कि वो वादी को चोट पहुँचाए, ठीक है, तो इसको बचाव प्राप्त हो जाएगा और प्रतिवादी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। अब हम एक एक केस देखेंगे। जो हमारा पहला केस है इससे आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे कि ये असल में है क्या चीज़, ठीक है। स्टैनले वर्सेस पावेल, ये एक केस है, स्टैनले वर्सेस पावेल। इस मामले में होता क्या है कि जो वादी होता है, एक वादी होता है और दूसरा प्रतिवादी होता है, ये दोनों ही आखेट पार्टी के सदस्य होते हैं। आखेट पार्टी यानी जो शिकार करते हैं, चिड़िया पंछियों का शिकार करते हैं, उसके सदस्य होते हैं, ठीक है। तो जो प्रतिवादी होता है वो यहाँ से गोली चलाता है, सामने कोई चिड़िया उसको दिखी पेड़ पर, उसने उस चिड़िया को मारने के लिए बंदूक चलाई और वो बंदूक जो है पेड़ से टकरा करके उसके वादी को लग गई और उसको चोट लग गई, जिसकी वजह से उसको काफ़ी क्षति भी हो गई। तो यहाँ पर जब वादी न्यायालय में जाता है और प्रतिवादी के ऊपर केस लाता है कि भाई उसको जो क्षति हुई है उसको अब क्षतिपूर्ति करवाई जाए, प्रतिवादी से उसको क्षतिपूर्ति दिलवाई जाए जो भी उसको क्षति हुई है, तो न्यायालय के द्वारा ये कहा जाता है कि पहली बात तो कि ये जो वादी है तो इसका कोई इंटेंशन नहीं था कि वो आपको चोट पहुंचाए, ठीक है, वो तो चिड़ियों का शिकार कर रहा था। और दूसरी चीज़, ये जो दुर्घटना हुई ये अवश्यंभावी थी, अनएक्सपेक्टेड थी, इसकी कोई पूर्वानुमान नहीं किया जा सकता था पहले से, इसको कह सकते हो कि इसका अनुमान नहीं लगाया जा सकता था कि ऐसी भी कोई दुर्घटना घट सकती है, क्योंकि वो पंछियों को, चिड़ियों को मार रहा था बंदूक से, वो पेड़ से टकरा करके वादी की लग गई, जिसकी वजह से वादी घायल हो गया, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये बहुत ही अच्छा केस है, इससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अगर इस केस को याद करना चाहो कि ये किसके वर्सेस किसके था, तो स्टैनले, स्टैनले से समझ सकते हो कि जो हमारा वादी था वो स्टैंड था, खड़ा था स्टैनले, और पाविल जो प्रतिवादी है वो कुछ पाने की कोशिश कर रहा था, इस वजह से वो चिड़िया चकोर का शिकार कर रहा था, ठीक है, उस चिड़िया को पाने की कोशिश कर रहा था, जिस वजह से उसने बंदूक चलाई, और प्रतिवादी जो वादी है वो खड़ा था, ठीक है, स्टैंड था।
इस तरह से कुछ याद कर सकते हो। वैसे तो मैंने ये बता दिया, आप कुछ अच्छा भी अगर बना सकते हो तो बना लेना, क्योंकि क्या होता है कि हम यहाँ तो बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं, जब हम एग्जाम में बैठते हैं ना तो हमें यही नहीं याद आता है कि मैटर तो याद आया, जैसे इतनी अच्छी स्टोरी थी तो स्टोरी तो आपको शायद याद हो गई होगी, लेकिन वहाँ जाके हम ये भूल जाते हैं कि मामला किसका था, यानी किसका मामला था, किस मामले में हमने ये स्टोरी पढ़ी थी, ठीक है, वो याद ही नहीं आता है वहाँ पे। तो इससे रिलेट करने के लिए आप कुछ इस तरह से बना सकते हो कि जो वादी होता है वो स्टैंड होता है, स्टैनले यानी बगल में खड़ा होता है, और प्रतिवादी पाने के लिए, उस चिड़िया को पाने के लिए बंदूक चलाता है, वो बंदूक पेड़ से टकरा करके वादी के लग जाती है, जिसकी वजह से उसको चोट लग जाती थी। न्यायालय न्यायालय बोलता है कि भाई ये दुर्घटना जो है एक असंभावित दुर्घटना है, इसका पहले से अनुमान नहीं लगाया जा सकता था, ठीक है। अब एक दूसरा केस देखते हैं। दूसरा केस भी बहुत ज़बरदस्त केस है। अब इसको देखते हैं, समझते हैं ये है क्या। इस मामले में वादी और प्रतिवादी दोनों के कुत्ते आपस में झगड़ रहे होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा झगड़ रहे होते हैं। तो जो वादी होता है, जो प्रतिवादी होता है, ठीक है, वो एक छड़ी उठाता है, छड़ी के माध्यम से उन दोनों कुत्तों को अलग करने का प्रयास करता है। लेकिन ये प्रयास करते समय, यानी छड़ी से इन दोनों कुत्तों को अलग करते समय ही उसके बगल में वादी खड़ा होता है, जो कि छड़ी दुर्घटनावश जाती है और उसके लग जाती है जाके, किसके, वादी के, और जिसकी वजह से उसको काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है, आँख में उसकी लग जाती है और आँख में काफ़ी ज़्यादा चोट आ जाती है। तो यहाँ पर जो वादी होता है वो जब न्यायालय में जाता है रेमेडी प्राप्त करने के लिए, तो न्यायालय के द्वारा सेम वही तर्क दिया जाता है जैसा कि ऊपर वाले केस में हम लोगों ने देखा। न्यायालय के द्वारा ये कहा गया कि ये एक विशुद्ध दुर्घटना है, यानी यहाँ पर जो प्रतिवादी था उसका कोई इंटेंशन नहीं था कि वो वादी को चोट पहुंचाए, वो तो उसने छड़ी सिर्फ इस वजह से उठाई थी कि वो उन दोनों कुत्तों को अलग कर सके जो लड़ रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रतिवादी है वो उसको बचाव प्राप्त हो जाता है। अवसंभावित दुर्घटना का तर्क देते हुए प्रतिवादी बचाव प्राप्त कर लेता है और उसका कोई उत्तरदायित्व नहीं होता है। अगर आप इस केस को याद करना चाहो कि अब ये जो मामला हुआ था, कुत्ते, कुत्ते जो झगड़ रहे थे उनका जो मामला था ये किस केस में था, तो Brown versus Kendall, Brown versus Kendall. अब इसको याद करना, अगर याद करना है तो इसको कैसे याद करोगे, ब्राउन से समझ लो कि वो दोनों कुत्ते जो थे ब्राउन कलर के थे, इमेजिन कर लो दोनों कुत्ते ब्राउन कलर के थे। और कैंडल, कैंडल का मतलब ऐसे कोई एक चॉकलेट नहीं आता है बच्चों का, कैंडल करके कुछ आता है, ठीक है। तो बस ऐसे समझ लो जो बच्चों का चॉकलेट आता है, यानी बच्चों से, बच्चों की तरह वो लड़ रहे थे, जो दोनों कुत्ते थे बच्चों की तरह झगड़ा कर रहे थे, ठीक है। ऐसे याद हो जाएगा आपको, एक दो बार और इसको इमेजिन कर लेना, बस बिल्कुल केस याद हो जाएगा आपको, एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है। ब्राउन यानी दोनों ब्राउन कलर के कुत्ते झगड़ रहे थे बच्चों की तरह, यानी कैंडल जो बच्चों का चॉकलेट आता है उसे, उसे यानी चॉकलेट तो सिर्फ हमने वर्ड यूज़ किया है बच्चों को याद दिलाने के लिए, ठीक है। कैंडल से याद आएगा आपको चॉकलेट, चॉकलेट से याद आएगा बच्चे, और बच्चे से याद आएगा कि वो कुत्ते दोनों बच्चों की तरह झगड़ रहे थे, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रतिवादी होता है वो छड़ी उठाता है कुत्तों को अलग करने के लिए, और जो बगल में खड़ा होता है वादी उसको चोट लग जाती है, उस छड़ी से उसकी आंख में लग जाती है। न्यायालय के द्वारा बोला जाता है कि यह एक अवश्यंभावी दुर्घटना थी और ये एक्सेप्शन में आ जाता है, यहाँ पे प्रतिवादी को बचाव प्राप्त हो जाता है, ठीक है। तो कैसा लगा ये वीडियो, और आपको अभी भी अगर कोई भी डाउट हो तो कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना मत भूलिएगा। और हाँ, ऐसे जो LLB और BLLB के जो स्टूडेंट हैं, जो आपके फ्रेंड्स वगैरह हैं, जो भी अभी टॉर्ट सब्जेक्ट है उनके सिलेबस में, तो उनको भी शेयर किया करो, उनको भी पता चले कि भाई Kritika BLLB नाम का कोई हिंदी मीडियम का एक चैनल है। हिंदी मीडियम कहना वैसे इस वजह से नहीं ठीक है क्योंकि मैं सिर्फ हिंदी का ही कंटेंट नहीं डालती हूँ, इंग्लिश जो सब्जेक्ट है या जो नॉलेज वाले वीडियोज़ हैं वो सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, सिर्फ हिंदी मीडियम के लिए नहीं होते हैं। लेकिन जो हमारे नोट्स होते हैं वो हिंदी में ज़्यादा होते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो मैंने देखा है जब मैं थी कह सकते हो कि BLLB में, तो उस समय कोई हिंदी में कोई नोट्स वगैरह नहीं थे, तो मुझे काफ़ी दिक्कत होती थी, क्योंकि वीडियोज़ से लर्न करना थोड़ा ईजी हो जाता है, अपने मन से पढ़ो या ऐसे कॉलेज में उस उतना नहीं ईजी होता है, ठीक है। कॉलेज में तो एक बार चले जाओ कि जो टीचर ने पढ़ा दिया तो वो दोबारा थोड़ा ना रिपीट कराएंगे, ठीक है। लेकिन वीडियोज़ क्या होता है, आप चाहे जब मन हो पढ़ने लगो, जब भी मन आए पढ़ने लगो, एक बार रिपीट कर लो, देख लो। तो इस वजह से मुझे काफ़ी दिक्कत होती थी हिंदी में। तो मुझे ऐसा लगा कि ऐसे काफ़ी बच्चे हैं जो हिंदी माध्यम के हैं और जिनको हिंदी में कंटेंट नहीं मिल पाता है, इस वजह से मैंने हिंदी में बनाना शुरू किया, क्योंकि इंग्लिश में तो काफ़ी अवेलेबल है, नोट्स वगैरह काफ़ी मिल जाएंगे, ठीक है। और बाकी अगर इंग्लिश मीडियम के हो आप तब भी ठीक है, समझ सकते हो, टॉपिक को तो क्लियर कर ही सकते हो, बाकी लैंग्वेज तो आपकी कोई दिक्कत ही नहीं है, उसमें तो आंसर लिख ही लोगे आप, ठीक है। तो शेयर क्या करो, मेरा कहने का मतलब ये है ताकि सब बच्चों की हेल्प हो सके। ये जो मेरा मेहनत करने का, जो मैं मेहनत करती हूँ कह सकते हो कि इसका थोड़ा सा रिजल्ट मिले, मतलब कुछ बच्चों का फ़ायदा हो। क्या फ़ायदा है कि एक दो बच्चों को पता चले, एक दो बच्चे देख पाए, उसका फ़ायदा उठा पाए, बाकी बच्चे ना उठा पाए, ठीक है। तो I hope आप बात हमारी समझ गए होंगे। चलिए ठीक है, अब नेक्स्ट मिलते हैं। नेक्स्ट दूसरा टॉपिक जो आता है उसको भी जल्दी जल्दी कवर करा देंगे, अब लेट नहीं करेंगे। बच्चे पूछ रहे थे मैम वीडियोस कब आएंगे, काफ़ी बच्चों को दिक्कत हो रही थी क्योंकि डेली डेली रेगुलर डाल रहे थे तो बच्चों को हेल्प हो रही थी, डेली डेली वो पढ़ रहे थे, ठीक है। तो अब कोशिश करूँगी कि आगे के जितने भी वीडियोज़ हैं मैं उनको जल्दी जल्दी से कवर करा दूँगी, ठीक है। Thank you so much.